नमस्ते बच्चों यह आपके सोलुशन लेशन का स्तत्रोव वीडियो है इससे पहले हमने पड़ा हिमांक में आउना मन अपड़ेंग याउं विश्रान यह छोटी सी परिभासा है आपके सिलोस में दी हुए छोटी सी परिभासा इसमें आप लिखो वह पिर्क्रिया वह पिर्क्रिया जिसमें उच्चे सांदरता वह पिर्क्रिया जिसमें उच्चे सांदरता वाले चेत्र से उच्चे सांदरता वाले चेत्र से निम्न सांदरता की ओर अनुओं का गमन वह पिर्क्रिया जिसमें उच्चे सांदरता वाले चेत्र से निम्न सांदरता की ओर अनुओं का गमन होना विसरन कहलाता है विसरन कहलाता है यह चोटी शी प्रिवासा भी आप इसको याद कर लेना इसके बाद बढ़ेंगे हम आपकी चार नंबर की जो प्रोपर्टी है लेकिन आपको यहाँपर दो चीज फड़नी है इसमें एक तो फड़ना है आपको परशन क्या फड़ना है परशन फड़ना है और दूसरा इसी में फड़ना है परशन दाव क्या पढ़ोगे भाई परषण द आप दोनों भड़ने याप पर तो पहले तो समझो आप परषण क्या है परषण क्या है भाई परषण दो मुख विश्रण तो है उच्छे सांदरता से निम्न सांदर्ता की और उच्छे सांदर्ता से निम्न सांदर्ता की और लेकिन जो परशन होगा वो होगा निम्न सांदर्ता वाले विलियन से उच्छे सांदर्ता वाले विलियन की और विलायक के अनुव का गमन या प्रवाहित होना क्या कहलाता है परशन कहलाता है आगे बा जिसमें निम्न सांधरता वाले विलियन से उच्छे सांधरता वाले विलियन की और विलायक के अनों का गमन होना या पुरवाहित होना परशन कहलाता है यह किरिया एक अर्ध पारगम में जिल्ली के दुआरा होती है अर्ध पारगम में जिल्ली अर्ध पारगम में का मतलब होता है आदी आदा कही आओ गमन करता है वो देखो परशन परशन में विलायक के अनों का विलायक के अनों का गमन होता है नै कि विले का विले के अनों का गमन होता है विलायक के अनों का गमन होता है इसलिए से कहा जात अर्ध पारगम में जिल्ली का जाता है क्या जाता है तो देखो समझां पराशन समझो पहले पाराश्रान पाराश्रान इसको एंगली से बोलते है ओसमोसिस वह है प्रिक्रिया जिसमें निम्न सांधरता से निम्न सांधरता वाले विलियन से उच्छे सांधरता वाले विलियन निम्न सांधरता वाले विलियन से उच्छे अर्द पार गम में जिल्ली अर्द विलायक के अनों का अर्द पारगे में जिल्ली के द्वारा वे प्रिक्रिया जिसमें निम्न सांधरता वाले विलियन से उच्छे सांधरता वाले विलियन की और विलायक के अनों का अर्द पारगे में जिल्ली के द्वारा अर्द पारगे में जिल्ली के द्वारा प्रुवाहित होना पराशन कहलाता है पराशन कहलाता है क्या कहलाता भई पराशन कहलाता है देखो पराशन और पराशन दाव दोनों अलग अलग है न तो पहले आप पराशन पढ़लो पराशन क्या है वह प्रिक्रिया जिसमें निम्ल सांदर्ता वाले विल्यन से उच्छे सांदर्ता वाले विल्यन की और वलायक्याणों का अर्द पार्गम में जिल्ली के द्वारा प्रवाहित होना पराशान कहलाता है क्या कहलाता भई पराशान कहलाता है अब पराशान को समझने के लिए आप एक प्रियोग कर लो तो दुरोणी का लो चलो इसको मिटा लो एक बार आप आपने क्या ली एक दुरोणी का ली इस दुरोणी का में आप नीचे इसमें आपने बर दिया सरकरा का विल्यन क्या बराबाई सरकरा का विल्यन बर दिया सरकरा का विलियन भर दिया इसमें आपने क्या भर दिया भई सरकरा का विलियन देखो और इस दुरनिका को आपने जल से बरे पात्र में रख दिया किस्म रख दिया जल से बरे पात्र में रख दिया यह जो जल है यह आपर विलायक है और इस दुरनिका में मालने थे हैं कि यह दोणी का में जो विलियन है इसका इस्तर यह है इसको लिख दो इस्तर फाष्ट इसमें भरा है आपका सरकरा का विलियन सरकरा विलियन सरकरा का विलियन कुछ समें बाद आप देखते हैं कि यह जो जल है यह विलायक के अनू यह जल के अनू इस आरतपार के मजिल्ली के दुवारा इसमें प्रिवेश कर जाते हैं तो इसका इस्तर है यह द्रोणी का इस्तर यह विलियन का इस्तर उपर चड़ने लग जाता है इसको देदोन इस्तर सेकिंड ठीक है बई तो आपको समझा गया होगा देखो जो प्राशन जो प्रिक्रिया है जो प्राशन जो प्रिक्रिया है वो निम्न सांदर्ता निम्न सा सांदर तावाले विलियन की और विलायक के अनों का अर्थपारगम जिल्ली के द्वारा प्रुवाइत होना क्या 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 लाता है यहां पर देखो यह विलियन है यह विलियन इस विलियन में अर्थ पारगम में जिल्ली के दुवारा यह विलाइक के अनुई से प्रिविस कर जाते हैं और प्रिविस करते हैं तो भाई यह विलियन का विलियन का इस तरह है जो पर बढ़ जाएगा क्योंकि विलायक के अणों की संकेस में बढ़ जादगी किसमें विलियन में तो यह खेलाता है पराशन क्या कहलाता वही पराशन चित्र बना लो आप एक बर लेको फिर इसके बारे में हुआ है कि परशन दाब कि अब परशन दाब समझा आप आपके समझ लिया परशन क्या कि निमन सांदरता के कि Exchange City सन्दरता की विल्यसी संद्रता की ओर कार्द पार्गी मिजली के द्वारा गमन हो ना ये परवहीत होना ही परशां कहलाता है अब समझां परशन दाब क्या है परशन दाब क्या है जीफोरह bitch تाप को समझने के लिए आप प्रियोग करो आप एक पात्र लीजी वाई, यहां में एक पात्र लेते हैं, इस पात्र में दो पिष्टन लगा देते हैं, या दो वाल लगा देते हैं, यह आपने क्या लगा दिये, दो पिष्टन लगा दिये, दो पिष्टन लगा दिये आपने, इसको पिष्टन P1 नाम देदो, और इसक कि इस पात्र के मद्य में अरद पारके मिजिल्ने लगा दो भई क्या लगानी है अब इस पात्र के दो भाग बनें इसको ए नाम दे दो और इसको बी नाम दे दो ए में ए जो भाग है पात्र का इसमें आप विलायक बर्दों यह जल बर्दों आप विलायक और पात्र भी में और पात्र भी में आप विलियन बर्दों क्या बरना है आपको विलियन ठीक है भाई अब देरे देरे क्या होता है कि देरे देरे विलायक क्या अनूं अर्ध पार्गम में जिल्ली के दुआरा विलियन में प्रिविस कर जाते हैं विलियन प्रिविस करेंगे तो यह जो पिश्टन है यह उपर की और किसकने लग जाता है और यह पिश्टन बी है यह पिश्टन पीवन MORE यह नीचा एक कर आने लग जाता है ठीक भई अब क्या होता है कि विलायक के अनुं का विलियन में प्रिविस को रोकने के लिए एक भाया बल लगाया जाता है इस पिष्टा पर भाह से एक बल लगा दिया जाता है यहाँ बल मैं लोगाओ वे सबस्वारा करना बंद कर रहूं कि आपनाया यहां पर बल लगया आरे लगते ही कि एक बलगते ही क्या होता है कि विलाइक के मिद्ध करना से बन्द कर देते हैं तो सीधी से बात है कि पर चुर्ण कर्या के विरुद्itive लगाय गया दाव यह बल क्या कहलाता है परशन दाब कहलाता है क्या कहलाता है परशन किरिया के विरूद या पृति किरिया परशन किरिया को रोकने के लिए बार से लगाया गया या भाई बल या भाई बल क्या कहलाता है परशन दाब कहलाता है या परशन किरिया के विरूद लगाया या दाब या बल क्या कहलाता है परशन दाब कहलाता है है आगे बास निमें आपको समझा गए यह वहिए आपको एक बार फिर से समझे लो आप हम एक पात्र लेते हैं इस पात्र में इस पात्र में पिश्टन पी-वन और पी-टू लगा देते है पात्र के मंद्य में अर्थ पार्ग में जिनली लगा दी जाती है अर्थ पलंगे में जिली लगाने पर लगाने के बाद इसके बाल दो भाल गो इसने बेटियों इसनोर दो धार्जाता है पिलेई तो तो श् Tower से लिटा का नू व्लाइक reveals करने लग जाते हैं कि दूंग ने प्रिव्ष करते हैं तो विल्यन विल्यान की मातरा बढ़ेगी तो यह उपर कितरफ़ P2 पर कितरफ किसकने लग जाता है और यह कि शटन P1 लगता है नीचे खिसकने लग जाता है लीए परशन इसको कि को पिश्टन P2 को बाहर से रोक दिया जाता है तो इसका विलाइक के अनू का प्रवेश इसमें बंद हो जाता है रूख जाता है इसी को कहा जाता है परशन दाब अब परशन दाब क्या है परशन किरिया को रोकने के लिए बार से लगाए गया दाब या बल परशन दाब कहलाता है क्या कहलाता है परशन दाब कहलाता है ठीक है तो यह है परशन दाब अब समझें इसको लिख लो एक बार परसनाब क्या है वह बहे बल जो वह बहाई बल जो यदाव जो जो उसमें अर्द पारगम्में जिल्ली से विलायक के जो वह बाई बल जो उसमें अर्द पारगम्में जिल्ली से विलायक के अनू के प्रवाय को अनू के प्रवाय को रोकने के लिए रोकने के लिए आवशक होता है आवशक होता है परशन दाब के कहलाता है परशन दाब कहलाता है यह डेफिनिशन एग्जाम में पूछ चुका है वह एग्जामन न इसको अच्छ तरह से याद़ कर लेना आप देखो तो एक बढ़े इसे समय लो पारशन आपको समझने के लिए हम एक प्रियोग करते हैं हम एक पात्र लेते हैं क्या लेते हैं हम पात्र लेते हैं पात्र पात्र के एक भाग में पिश्टन P1 लगा देते हैं और पात्र के दूसरे भाग में पिश्टन P2 लगा देते हैं पात्र के मद्य भाग में अर्थ पार्ग में जिन्न लगा दी जाती है अर्थ पार्ग में जिन्न लगा दी जाती है पात्र के बी भाग में विलियन बर देते हैं और पात्र के ए भाग में विलायक बर देते हैं अर्व पार्ग में जिल्ली के दुआरा विलायक के अनू विलियन में प्रिविस करने लग जाते हैं जैसे प्रिवस करते हैं तो विलियन का इस तरवरता है और पिश्टन पीटू उपर के और खिसकने लग जाता है इसको रोकने के लिए बाहर से एक बल लगाया जाता है या दाव लगाते हैं पिश्टन पर ऐसे रोकने के लिए तो इसका प्रवाह रुख जाता है इसका यह परशनदाव कहलता है यानि वे बाइबल जो उसमें अर्द पाके मजिली से विलायक के अनू के प्रवा को रोकने के लिए आश्चक होता है परशनदाव कहलता है ठीक है यह बना लो आप चित्र और समझ आ गए होगा आपको कि वैसे आप इस प्रियों को लिखना चाहते हैं ना तो मैं लिखी देता हूं लिखो एक आयताकार पात्र लेते हैं एक आयताकार पात्र लेते हैं पात्र पात्र अर्द पार्गे में जिल्ली के द्वारा दो बागों में बटा होता है दोनों भागों में क्रम से पिश्टन पी वन पिश्टन पी वन तथा पिश्टन पी टू लगावता हैं होता है लगा होता है पात्र के ए भाग में विलायक तथा बी भाग में विलियन भरे होते हैं विलियन भरे होते हैं परशन के कारण विलायक के अनू अर्ध पारगमें जिल्ली के द्वारा विलियन में प्रवेश करने लगते हैं प्रवेश करने लगते हैं जिससे पिश्टन पीटू उपर की ओर जाने लगता है और पिश्टन पीवन नीचे की ओर आने लगता है नीचे की ओर आने लगता है पिश्टन पीटू को मूल अवस्ता में लाने के लिए लाने के लिए बार से एक से एक बल लगाते हैं बल लगाते हैं यह बाय बल या दाव परशन क्रिया को लोकने के लिए आफशक होता है आफशक होता है अब आपको समझा गए ओगा वही परशन दाव क्या है यह परशन दाव वही दाव है जो विलायक क्याणों के प्रिविस को रोकता है यानि वह बल वह बाइबल जो उसमें अर्दपार के मजिली से विलायक क्याणों के प्रवा को रोकने के लिए आवशक होता है परशन दाब कहलाता है इसकी सीथी सिवास से आप ऐसे बोल सकते हो कि प continue होती रहेगी आगए बासन में आपको ठीक है उतारो इसे चितर बना अलो इसका चितर बना अलो इसका अभी वो जो चितर में जो आपको बना चुका हूं समझा चुका हूं वह चितर बनेगा यहां पर यह आप आपके विल्यन की लाष्ट अनुश्चंक्या गुनदरा में हैं हमें एक आयताकार पात्र लेते हैं पात्र अर्द पारगें पात्र के अर्द पारगें में जली के द्वारत दो भाग हो जाते हैं एक भाग में पिश्टन P1 और दूसरे भाग में पिश्टन P2 लगा देते हैं भाग A में विलायक तद भाग B में विल्यन बरे होते हैं अर्द पारगें में जली के द्वारा विलायक की आणू बिल्यन में प्रिविस करने लग जाते हैं जिससे piston P2 उपर की ओर जाने लगता है और piston P1 नीचे को ओर आने लगता है piston P2 को अपनी मूल आवस्ता में लाने के लिए या परशन क्रिया को रोकने के लिए बाहर से एक बल लगाया जाता है जिसे परशन दाब कहते हैं तो परशन दाब क्या हुआ भाई यानि परशन क्रिया के बुर्द लगाया या दाब ही परशन दाब है जब तक भाई से बल प्रियुक्त नहीं किया जाएगा तो परशन क्रिया नहीं रुकेगी यानि परशन क्रिया को रोकने के लिए जो बल लगाए जाता है उसे क्या कहा जाता है परशन दाब कहा जाता है अगे बासने में आपको ठीक है उतारो इसको आप अगले वीडियों पढ़ेंगे हम परशन दाब के नियम